लगातार लोकसभा और राज्यसभा में सांसदों का निलंबन जारी है आज लोकसभा में करीब उन्चा सांसद और निलंबित कर दिये गए और अब निलंबित सांसदों की संख्या 142 पहुँच गई है तो कुछ सवाल है सरकार से मोधी जी ये स्वांगी बंद कर दीजे क्या ड्रामा संसद का सदन का सत्र का ये सब करना है लगाए सदन पर ताला और जो मर्जिया पारा है वैसे ही कर रहे है तो क्यों ये ड्रामा ये स्वांगी क्यों रचना है असलियत तो ये है कि लोकतंत्र को जितना बड़ा खत्रा आप से और आपके मनसूबों से है उतना पहले लोकतंत्र को खत्रा इस देश में नहीं था और वो तमाम लोग जब हम कहते थे लोकतंत्र खत्रे में है जो फबतिया कसते थे जो पलट कर पूछते थे आप लोग ऐसी बात क्यों करते हैं अब क्या कहेंगे अगर इस देश के 142 सांसद निलंबित हो जाते हैं तो लोकसभा या राजसभा में विपक्ष की बात को विपक्ष के मुद्दों को कौन उठाएगा विपक्ष की क्या भूमिका होती है विपक्ष की भूमिका होती है सरकार की जवाब देही तै करना उनसे सवाल पूछना हर उस मुद्दे पर जो लोगों के लिए और देश के लिए जरूरी है संसद में इतनी बड़ी सुरक्षा में चूख होई ग्रह मंत्री वजाए संसद में आकर बयान देने के किसी टेलिविजन चानल पर बैठकर ग्यान दे रहे है प्रधान मंत्री वजाए संसद में आकर भरोसा और आश्वासन देने के अख़बार को बयान दे रहे है तो देश जिस तरह से आप चला रहे हैं उस तरह से देश चलता नहीं है पहली बात तो यह कहनी है और यह क्यों हो रहा है क्योंकि मनमानी करनी है लोगसभा और राजसभा में चीफ इलेक्शन कमिशन को अपने अंगुठे के तले दबा के रखना है तो वो बिलपास कराना है प्रेस की फ्रीडम को खतम करने के लिए प्रेस and registration of periodicals बिलपास कराना है टेलीकॉम का नया बिलपास कराना है जिससे सरकार जब चाहे टेलीकॉम की सेवा स्थगित कर सकती है और आपके फोन पर जब चाहे टापिंग कर सकती है क्रिमिनलाइजेशन पर एक नया बिलपास कराना जिससे ये देश पूली स्टेट बन जाएगा अब विपक्ष रहेगा तो विपक्ष सवाल पूछेगा सवालों का इनके पास कोई जबाब नहीं है संसद में भारी चूख हूई सुरक्षा में उसका ट्रिगर बेरोजगारी की बात नहीं बात करेंगे इन बिल्स पर चर्चा नहीं करेंगे बस किसी तरह से अपनी मनमानी करते जाएंगे ये असलियत मोदी सरकार की है लेकिन इसी असलियत के चलते आज कुछ एक बोगी एक लॉबी तयार हुई constitutional position पर बैठे हुए लोगों की अवमानना हो रही है कहां थे आप लोग क्यों मुँ में दही जवाई हुई थी क्यों आखों पर पट्टी बांध ली थी जब constitutional positions पर बैठे हुए लोग सांसदों के हक्त का हनन करते हैं जब मनाय उनको निलंबित करते हैं बजाए लोगतंत्र के प्रहरी बनने के लोगतंत्र के सबसे बड़े भक्षक बन जाते हैं और मर्यादित टिपड़ी विपक्ष के नेताओं पर करते हैं तब आप कुछ क्यों नहीं कहते हैं सारा ज्यान विपक्ष के लिए है, सत्ता पक्ष के लिए जी हजुरी रहेगी, असलियत ये है कि देश के संसद को केजी का स्कूल बना दिया है इन लोगों ने, ये चुने हुए संसद है, इनका काम है आवाज उठाना, इनका काम finger on your lips रखके head down कर देना नहीं है, sit down, stand up करना जो केजी में teacher और principal कराते हैं, ये देश के संसद है, इनका काम है, तीखे सवाल पूछना, इनका काम है सरकार को कट घरे में खड़े करना, लेकिन मोदी सरकार और मोदी जी के शासनकाल में जो जो सवाल पूछेगा, उसका निलंबन होगा, और अगर जादा लोकतंत का चसक तो आपको निशकासित भी किया जा सकता है, करके भी दिखाया गया है, तो यहाँ पर जो आहत हुई lobby है, चुपचा बैठ जाईए, जैसे मूँ पर ताला तब लगाया था, जब लोग अपने हक का और सांसदों के हक का हनन कर रहे थे, वैसे ही अब चुप रही है, असलियत के इतिहास में वो काला धबा है, जो छुटाएं नहीं छुटेगा,